हेलो गाइज, अगर आप वीडियो में एंटर हो चुके हैं तो सबसे पहले ये जान लें कि आखिर ये क्लास आपको क्यों देखनी चाहिए। मेरे सभी प्यारे साथियों, अगर आप एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी को पता होगा कि एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि एसएससी के अंदर रिपीटेड क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं और इसीलिए एसएससी के किसी भी एग्जाम में जब आप पेपर देने जाएंगे तो आपको मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर के देखने को मिलेंगे। उसी चीज को कंसीडर करते हुए मैं आप सभी के लिए SSC CHSL pre exam 2023 के पेपर्स को सॉल्व करवा रहा हूं। आज तक मैंने दो दिन की शिफ्ट्स को कंप्लीट कर लिया है। आज हम आठवीं क्लास के अंदर 10 मार्च 2023 की तीसरी शिफ्ट को डिस्कस करने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन को बेस्ट अप्रोच के साथ सॉल्व करते हैं ताकि हम मैथ के सेक्शन को 15 से 20 मिनट में खत्म कर सके। अगर आप मैथ के सेक्शन को 15 से 20 मिनट में नहीं खत्म कर पा रहे हैं तो मेरे सभी प्यारे साथियों आपकी अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, आपने अच्छी तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया है। अगर अभी तक आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया है तो भाई यहां से आप क्लास को शुरुआत से आखिरी से देखना स्टार्ट कर दो। जितने भी पीछे क्लासेस प्रीवियस करवाई हैं उन सभी को देख लो, आपको जो है वो आने वाले एग्जाम में मैं इतना वादा करता हूं कि एक अच्छा स्कोर मिल जाएगा आपको, क्योंकि यहां पर जो भी कॉन्सेप्ट आपको सिखाए जाते हैं वो सभी कॉन्सेप्ट जो हैं वो इतने शॉर्ट होते हैं कि आप क्वेश्चंस को 15 से 20 सेकंड में कंप्लीट कर लेंगे, चाहे वो कितना भी डिफिकल्ट क्वेश्चन हो। ओके, तो मैं अनुपम वर्मा आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल gostudy चैनल के अंदर। जैसा कि दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले मैथ के पेपर्स को। चलिए
तो पहले क्वेश्चन से क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। पहला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कहता है कि न्यूटन को एक बैंक और एक ऐप से लोन के दो ऑफर मिलते हैं। ऐप ने दस हजार रुपए की पेशकश वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज पर पंद्रह प्रतिशत की दर से दो वर्ष के लिए और बैंक ने उसी दर पर उसी समय के लिए समान राशि की पेशकश साधारण ब्याज पर की, तो ब्याज के बीच अंतर ज्ञात कीजिए। देखिए इस क्वेश्चन के अंदर आपको साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर बताना है, मतलब एसआई और सीआई के बीच का अंतर बताना है। तो इस क्वेश्चन को अगर आप सिंपली करेंगे तो कैसे कर देंगे, अगर शॉर्ट में करेंगे, देखिए अगर मैं शॉर्ट में करूं तो पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, मैं डायरेक्ट यहां पर कह सकता हूं पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, दो पॉइंट पच्चीस जो होगा वो सीआई और एसआई का डिफरेंस होगा। तो हम क्या करेंगे, दस हजार का क्या निकालेंगे, दो पॉइंट पच्चीस निकालेंगे। ओके, तो हम ये दो पॉइंट को अगर इधर जीरो बढ़ा देंगे तो हमारे ऊपर पॉइंट कट जाएगा, चार जीरो से ये चार जीरो कट जाएगा और आंसर आ जाएगा 225। देखिए इस क्वेश्चन को अगर आपको करना पता है तो आप सिर्फ पांच सेकंड में इस क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए आखिर मैंने 225 डायरेक्ट कैसे कर दिया। ये बात अगर आपको नहीं पता होगी तो आप शॉर्ट तरीके से नहीं कर पाएंगे। हर रोज मैं इस क्लास के अंदर यही मैं आपको बताता हूं कि मैं दोनों मेथड आपको बताऊंगा, ठीक है। जब आप एक बार क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ लेंगे तो आप उसी क्वेश्चन को सॉर्ट करना सीख जाएंगे। मैं ऐसे कॉन्सेप्ट सबसे पहले समझाऊंगा, फिर शॉर्ट ट्रिक समझाऊंगा। जब अगली बार आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे तो आप इन क्वेश्चन को चुटकियों में कर लेंगे। ओके, चलिए अब कॉन्सेप्ट देखते हैं कि आखिर मैंने डायरेक्ट इस क्वेश्चन को कैसे कर लिया। देखिए इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करने के लिए सबसे पहले आप सभी को पता होगा कि अगर 15 प्रतिशत की दर है और दो वर्ष की बात करी जा रही है तो आपकी रेट कितनी हो जाएगी, किसकी, सिंपल इंटरेस्ट की। सिंपल इंटरेस्ट की रेट हो जाएगी दो साल की तीस परसेंट। ये बात आपको क्लियर है, ठीक है। अब वहीं पर अगर कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करूं कि कंपाउंड इंटरेस्ट में कितनी रेट होगी, तो आप सभी को पता है कि कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने के लिए सक्सेसिव लगाते हैं, पंद्रह प्लस पंद्रह और प्लस प्लस का गुणा होगा तो प्लस आएगा और पंद्रह इंटू पंद्रह, ओके, बटे हाँ आपका हो जाएगा सौ। यहाँ पर आगे अगर हम निकालेंगे तो ये आ जाएगा तीस प्लस आपका कितना पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस और ऊपर दो पॉइंट लगेंगे तो आपका कितना आ जाएगा टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव। तो ये कितना हो जाएगा आपका सीआई जो आ जाएगा, सीआई दो साल का रेट कितनी निकल के आएगी थर्टी टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों का डिफरेंस आपको कितना देखने को मिल रहा है, इन दोनों का डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव। तो मैंने यहाँ पर आपको क्या पंद्रह का सीधे स्क्वायर करके मैंने आपको बता दिया टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव इसका अंतर होगा। अब आप इस क्वेश्चन को जो है वो बहुत ही आसानी से कर लेंगे जब आपको पता हो गया कि अगर दो साल और दो साल के अंदर सीआई और एसआई का अंतर निकालना हो तो किस तरीके से निकलता है। अब आप जो है ये वाला सारा प्रोसेस फॉलो नहीं करेंगे, आप डायरेक्ट उसका स्क्वायर करके आप निकाल लेंगे। ओके, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वृत्त की त्रिज्या 18 सेंटीमीटर है, इस वृत्त के केंद्र पर जीवा एबी द्वारा बनाया गया कोण 60 अंश है, इस जीवा की लंबाई कितनी होगी। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन मैं आपको हर एक क्लास में एक दो करवाता हूं क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे गए हैं, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ आपको करवा रहा हूं, ये क्वेश्चन पूछे गए तब जाकर मैं आपको करवा रहा हूं। ओके, देखिए इसमें कहा गया एक वृत्त की जो त्रिज्या है वो अट्ठारह सेंटीमीटर है, इस वृत्त के केंद्र पर जीवा एबी द्वारा बनाया कोण साठ है। तो हम क्या करेंगे, एक जीवा डालेंगे, ये हमने जीवा डाल दी, ठीक है, और जीवा डालने के बाद हमने माना ये हमारा केंद्र है। देखिए क्वेश्चन के अंदर आपको थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, वीडियो की ड्यूरेशन थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं यहाँ पर जो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगा अगली क्लास जब आप देखेंगे तो इसी कॉन्सेप्ट के बेस पर आप बहुत सारे क्वेश्चन चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। इसीलिए आप कभी ड्यूरेशन को मत देखा करो कि क्लास कितनी लंबी हो रही है, सिर्फ क्लास में एंटर होने के बाद ये चीज सीखा करो कि क्लास जो है वो कितनी इंपॉर्टेंट है, कितने इंपॉर्टेंट मेथड आपको क्लास के अंदर सिखाए जा रहे हैं और इनको सीखने के बाद आप कितने ज्यादा क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। इसलिए ड्यूरेशन के पीछे मत भागो, क्लास देखा करो शुरुआत से आखिरी तक, ठीक है। चलो तो यहाँ पर ये जो आपकी जीवा हो जाएगी वो आपकी ए बी जीवा हो जाएगी, ठीक है। ए बी जीवा द्वारा जो है वो केंद्र पर साठ का कोण, साठ अंश का कोण बनाया जाता है। तो बोला भाई ये लो, मैंने यहाँ पर साठ अंश का कोण बना दिया, ओके, साठ अंश का कोण बना दिया। अब उसने बोला है इस जीवा की लंबाई कितनी हो जाएगी। देखिए अगर बात करें यहाँ पर आपका ये इसने बना दिया कोण कितने का, साठ अंश का। प्रॉपर्टी देखना, यहाँ पर कोई मैं एडिशनल प्रॉपर्टी नहीं लगा रहा हूं, एक सिंपल प्रॉपर्टी लगा रहा हूं जो बच्चों बच्चों को पता होती है। देखिए अगर त्रिज्या यहाँ पर आपके 18 सेंटीमीटर दे रखी और ये भी आपके 18 सेंटीमीटर दे रखी, एक त्रिभुज के तीनों कोण कितने होते हैं, 180 होते हैं, ये बात आपको पता है, ठीक है। अगर ये 18 और ये 18 तो इस 18 के सामने जो है कोण जो है वो आपका बराबर होगा और ये भी आपका 18 के सामने कोण बराबर होगा, क्योंकि भुजाएं बराबर है तो उनके आमने सामने के कोण भी क्या होंगे, बराबर होंगे। तो 180 में से अगर मैं 60 को माइनस कर दूंगा तो हमारे पास कितना बचेगा, हमारे पास बचेगा 120 अंश।
अब 120 अंश को अगर दो से डिवाइड कर दूंगा तो हमारे पास आ जाएगा 60, तो हमारा क्या हो जाएगा, ये भी आपका 60 डिग्री हो जाएगा और ये भी आपका 60 डिग्री हो जाएगा। अब आप सभी को पता है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों भुजाओं के कोण 60-60 होते हैं और तीनों भुजाएं कितनी होती हैं, बराबर होती हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग यहां पर आपका ये भुजा भी कितनी हो जाएगी, 18 सेंटीमीटर हो जाएगी और यही आपकी जीवा है, तो ए बी की लंबाई भी आपकी कितनी हो जाएगी, 18 सेंटीमीटर हो जाएगी। ये बात आपको क्लियर हो गई। हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि दो वृत्त जिनकी त्रिज्या 16 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर है, एक सीधी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है, उनके केंद्रों के बीच की दूरी आपको बतानी है। तो सिंपल सा सबसे पहले हम दो सर्कल बनाएंगे, ठीक है, और दो सर्कल से हम उसकी उभयनिष्ठ मतलब टेंजेंट डालेंगे और टेंजेंट से हम क्या निकालेंगे, यहां पर उनके बीच की दूरी निकालेंगे। चलिए सबसे पहले हमने एक ये सर्कल लिया, ओके, थोड़ा सा छोटा करते हैं, चलिए ये ले लिया। उसके बाद एक और सर्कल ले लेते हैं छोटा सा, ताकि इसको समझना आसान हो जाए। ओके, ये लीजिए, ये हमने एक और सर्कल डाल दिया और इसके ऊपर अब हमने क्या डालनी है, अब एक टेंजेंट डालनी है। ये लीजिए, यहाँ से हम एक टेंजेंट डाल देंगे। ये देखिए जो टाइम आपको लगता है ना वो कॉन्सेप्ट क्लियर करवाने के लिए लगता है, और अगर मैं इसको चुटकियों में करना स्टार्ट कर दूं तो आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही जल्दी हो जाएंगे। चलिए ए बी टेंजेंट डाल दी और जिसकी लंबाई कितनी है 24 सेंटीमीटर। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब अगर बात करें इनकी त्रिज्या की, तो त्रिज्या कितनी है, अगर इनकी बात करें जैसे सपोज करिए इसका सेंटर ये हो गया और इसका सेंटर ये हो गया, अगर इनकी त्रिज्या की बात करें तो ये 16 सेंटीमीटर की त्रिज्या हो गई, ठीक है, और ये कितनी हो गई आपकी, ये 6 सेंटीमीटर की त्रिज्या हो गई। ओके, तो हम इनको सबसे पहले डिनोट कर देते हैं, ये 16 सेंटीमीटर की हो गई और ये 6 सेंटीमीटर की हो गई। अब हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा इन दोनों के केंद्र के बीच की दूरी, है ना, इस केंद्र के बीच की दूरी पूछा है, तो हम इसको क्या मान लेते हैं, हम इसको मान लेते हैं डी। ओके, हम इसको डी मान लेते हैं। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम थोड़ा क्वेश्चन को ऊपर कर रहे हैं, आप लोग इंग्लिश वाला क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे तो इंग्लिश को हम छुपा देते हैं ताकि हमें सॉल्व करना आसान हो जाए। ओके, तो आप सभी को पता होगा कि जब हम टेंजेंट हमसे पूछी जाती है तो टेंजेंट का फॉर्मूला क्या होता है, और वही फॉर्मूले से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। टेंजेंट ए बी बराबर आपका क्या हो जाएगा, अंडर रूट, अंडर रूट आपका हो जाएगा डी स्क्वायर माइनस आपका जो हो जाएगा R one minus R two का होल स्क्वायर। ओके, ये बात आप सभी को पता है, ये आपका किसका फॉर्मूला होता है, ये टेंजेंट निकालने का फॉर्मूला होता है। तो इसी के अंदर अगर वैल्यूज को पुट करें तो हमारी ए बी कितनी है, ए बी की लंबाई हमारी दे रखी है 24, ठीक है, बराबर अंडर रूट लेंगे, अंडर रूट के अंदर जो है वो डी की हमें वैल्यू अभी भी नहीं पता है तो डी स्क्वायर कर देंगे। अगर आपकी आर वन में से are to minus करेंगे, मतलब 16 में से 6 को माइनस करेंगे तो हमारे पास 10 आएगा और 10 का स्क्वायर कितना होता है, 100 होता है, ठीक है। अब ये जो ब्रैकेट है, जो आपका रूट है, अगर ये उधर जाएगा तो यहाँ पर 24 का स्क्वायर बन जाएगा, 24 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चौबीस पाँच सौ छिहत्तर, ये आपका जो है वो चौबीस पाँच सौ छिहत्तर हो जाएगा, बराबर इधर कितना बचेगा, इधर आपका बचेगा डी स्क्वायर माइनस आपका क्या बचेगा, 100। अब डी, डी स्क्वायर अगर ये माइनस का उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, आगे इसको फर्दर यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं।
ओके, पाँच सौ छिहत्तर में सौ जुड़ेगा तो जाके कितना हो जाएगा, छह सौ आपका छिहत्तर हो जाएगा। ओके, और बराबर हमारा क्या दे रखा है, हमारा डी स्क्वायर दे रखा है। ओके, तो डी निकालने के लिए छब्बीस आ जाएगा, यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, इसका अंडर रूट कितना हो जाएगा, डी हमारा छब्बीस हो जाएगा। ये बात आपको क्लियर हो गई और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला पता होता, सब कुछ पता होता तो चुटकियों में आप वैल्यू को पुट करते और बीस मिनट, बीस सेकंड के अंदर क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते। ओके, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। I hope ये क्वेश्चन भी आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। थोड़ा राइटिंग का इशू आप सभी को नजर आ रहा होगा, राइटिंग उतनी स्मूथ मेरे से अभी नहीं लिखी जा रही क्योंकि मेरे पास अभी भी जो है वो राइटिंग पैड क्या है वो छोटे साइज का है। ओके, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, एक पी अकेला एक कार्य को दस दिन में पूरा करता है, क्यों अकेला उसी कार्य को पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है? ठीक है, कार्य को चार दिन में पूरा करने के लिए आर पी क्यू जो है वो कार्य पर रखा जाता है। तो हम यहाँ पर करते हैं पी जो है वो कितने दिन में कर रहा है, पी भाई दस दिन में कर रहा है, क्यू कितने दिन में कर रहा है, अगर क्यू की बात करें तो क्यू जो है वो पंद्रह दिन में कर रहा है, लेकिन आर प्लस पी और प्लस क्यू ये कितने दिनों में कर रहे हैं, ये जो है इस काम को कर रहे हैं आपके चार दिनों में। अगर इनके एलसीएम की बात करें तो इनका जो एलसीएम निकल के आएगा आपका कितना निकल के आएगा, साठ हम एलसीएम रख लेते हैं। ठीक है, तो दस छक्का साठ इसकी छह एफिशिएंसी आ जाएगी, पंद्रह चकू साठ और ये कितना आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह चकू साठ, इसकी एफिशिएंसी पंद्रह आ जाएगी। क्लियर है। अगर हम यहाँ पर बोलें कि पी की एक्चुअल में एफिशिएंसी कितनी दे रखी, पी की छह दे रखी है, ओके, और क्यू की कितनी दे रखी है, क्यू की दे रखी है चार, तो छह चार दस तो आपकी यहीं पर हो गई, तो बची कितनी पांच, तो ये जो इफिशियंसी बची है वो किसकी हो जाएगी, वो आपकी आर की हो जाएगी। अब आगे पूछा है आर अकेला इस कार्य को कितने दिन में कर पाएगा, तो टोटल वर्क हमारे पास कितना दे रखा है, टोटल वर्क हमारे पास साठ दे रखा है और साठ को अगर हम पांच की इफिशियंसी करेंगे तो राइट आंसर कितना आ जाएगा बारह। बारह दिन में यहाँ पर जो है वो आर के द्वारा काम को समाप्त किया जाएगा। डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। I hope ये भी क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक जैकेट को छियानवे सौ दस में बेचने, बेचने से अर्जित लाभ उसी जैकेट को छिहत्तर सौ नब्बे में बेचने पर हुई हानि के बराबर है। दस प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए जैकेट का विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए। अगर मैं इसको चुटकियों में करना चाहूं तो मैं इसको दस सेकंड में क्वेश्चन को कर सकता हूं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसके अंदर क्या अप्रोच लगेगी जिससे आप इस क्वेश्चन को दस से पंद्रह सेकंड में खत्म कर सके। ठीक है, तो पहले हम कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। देखिए कॉन्सेप्ट की बात करेंगे, अगर आपने सीखा होगा तो प्रॉफिट, प्रॉफिट क्या होता है, प्रॉफिट होता है एसपी माइनस सीपी। ये बात आपको क्लियर है कि प्रॉफिट हमारा क्या होता है, एसपी माइनस सीपी होता है। अगर हम लॉस की बात करें, लॉस क्या होता है, लॉस होता है सीपी माइनस एसपी। ये बात आपको पता है, लॉस हमारा सीपी माइनस एसपी होता है। ये दोनों बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब अगर हम वही चीज यहां पर रखें, पहले कहा गया है कि छियानवे सौ दस में बेचने पर लाभ जो है वो किसके बराबर, छिहत्तर सौ नब्बे बेचने पर हानि, तो लाभ हानि को बराबर कर देते हैं। हम पहले प्रॉफिट को लेते, प्रॉफिट में क्या रखा, selling price minus cost price, तो हमारे पास सेलिंग प्राइस दे रखा है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर सेलिंग प्राइस आपका कितना होगा, छियानवे सौ दस रुपए माइनस आपका क्या हो जाएगा सीपी, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका प्रॉफिट निकल आया। इसको बराबर करना है हमें लॉस के बराबर। लॉस में क्या होता है सीपी माइनस एसपी, तो हमें सीपी तो पता नहीं है क्योंकि हमें तो सीपी ही निकालना है। सीपी माइनस, और इसको कितने में बेचा गया, छिहत्तर सौ नब्बे में बेचा गया है। ओके, छिहत्तर सौ नब्बे में बेचा गया, सॉरी छिहत्तर सौ छियानवे से नब्बे नहीं, छिहत्तर सौ नब्बे। ओके सॉरी, इसको बेचा गया छिहत्तर सौ नब्बे में। अब देखिए अगर हम इसको क्या करें, सीपी को इधर ले आए तो टू सीपी हो जाएगा और इधर इसको जोड़ दे तो छियानवे दस और छिहत्तर सौ नब्बे जुड़ जाएगा। तो मैं डायरेक्ट करता हूँ टू सीपी बराबर आपका कितना हो जाएगा, अगर इसको जोड़ेंगे तो जीरो, ठीक है, और नौ एक दस का जीरो और छः छः बारह एक तेरह, ठीक है, उसके बाद नौ सात सोलह, सोलह एक सत्रह, तो सत्रह तीस आपका जो है वो टू सीपी आ जाएगा। और सीपी यहाँ पर अगर निकालेंगे तो इसका आधा कर देंगे, ठीक है, दो आठ सोलह, दो छंग बारह, दो पंचे दस, तो छियासी सौ पचास आपका क्या आ गया, सीपी आ गया। ये बात क्लियर है। अब आगे बोला गया है कि दस प्रतिशत लाभ अर्जित करने के लिए जैकेट का विक्रय मूल्य क्या होगा। तो अगर आपको विक्रय मूल्य निकालना है तो यहाँ पर आपको क्या दस प्रतिशत की इंक्रीमेंट कर दो, ग्यारह, दस बटे ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। और आगे देखिए अगर जीरो से जीरो को काट देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, ये एक आ जाएगा, ठीक है। तो ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह पचे पचपन का पांच आ गया, कैरी आया फाइव, तो ग्यारह छक्का छाछठ, छह पांच ग्यारह एक। अब देखिए यूनिट डिजिट से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, इसमें इक्यावन नहीं आ रहा तो ये ऑप्शन नहीं होगा, इसमें इक्यावन नहीं आ रहा तो ये ऑप्शन नहीं होगा, इसमें इक्यावन नहीं आ रहा तो ये ऑप्शन नहीं होगा, और यहाँ पर आपका सॉरी पंद्रह, इक्यावन नहीं सॉरी पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह आ रहा है तो यहाँ पर ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो यूनिट डिजिट से आप अगर आपका आंसर निकल रहा है तो कभी भी आप पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश मत करना, ठीक है। बस ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर तब आएगा जब आप मैक्सिमम प्रैक्टिस कर लेंगे। जब आप मैक्सिमम प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको पता होगा कि यूनिट डिजिट ये आ गया तो क्वेश्चन का आंसर यही होगा। लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस नहीं करी होगी तो यहाँ थॉट में आपके क्या चलेगा कि मैं पूरी कैलकुलेशन करता हूं तभी मुझे विश्वास होगा कि राइट आंसर है या नहीं। तो प्रैक्टिस किस लिए कही जाती है? प्रैक्टिस इसीलिए कही जाती है कि ताकि आप इतनी प्रैक्टिस कर लें कि जब आप यूनिट डिजिट लगा रहे हो तो आपको कॉन्फिडेंस आए, माइंड आपका कहे हाँ सर यही आंसर होगा, और आप उसको क्लिक करके आगे निकल जाए। तो ये सब चीजें बिल्ड कब होती हैं? जब आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं, ओके। तो इस प्रैक्टिस को शुरुआत से आखिरी तक करते रहो जब तक आपका एग्जाम आएगा। इतनी प्रैक्टिस करवा दूंगा कि आपके क्वेश्चन जो है वो चुटकियों में बनना स्टार्ट हो जाएंगे। पंद्रह से बीस सेकंड में डिफिकल्ट से डिफिकल्ट क्वेश्चन आप बनाना सीख जाएंगे, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कहता है कि दुकान एक, दुकान तीन और दुकान चार द्वारा बेचे गए गेहूं की मात्रा सभी चार दुकानों द्वारा बेची गई कुल चीनी का प्रतिशत कितना हो जाएगा। तो सबसे पहले एक और तीन चार की बात करते हैं, एक तीन और चार इनको जोड़ते हैं। किसकी वीट की बात करी गई है, जो एरर सा है उसकी बात करी गई है, तो हम जोड़ते हैं भाई। यहाँ पर देखिए सोलह पॉइंट पांच, सोलह पॉइंट पांच हम डायरेक्ट उन्नीस पॉइंट पांच को जोड़ेंगे। सोलह पॉइंट पांच में अगर पॉइंट पांच जोड़ेंगे तो सत्रह हो जाएगा, सत्रह दस सत्ताईस और सत्ताईस नौ कितना हो जाएगा, नौ सात सोलह छत्तीस, छत्तीस और चार कितना हो जाएगा चालीस, चालीस बीस साठ। तो इस तरीके से आप अगर जोड़ेंगे तो बहुत जल्दी जोड़ लेंगे, ठीक है। हमेशा माइंड कैलकुलेशन से जोड़ने की कोशिश करो ताकि क्वेश्चन जो है वो जल्दी सॉल्व हो जाए, ओके। चलिए अब हमें किसको जोड़ना है, हमें चारों दुकानों की किसके बारे में जोड़ना है, हमें जोड़ना है शुगर के बारे में। तो शुगर कौन सा, ये डार्क वाला शुगर है। अब चारों को जोड़ेंगे शुगर, शुगर ये देखिए बारह पॉइंट पांच, ठीक है, बारह पॉइंट पांच और फिर पंद्रह पॉइंट तीन और फिर पंद्रह पॉइंट दो। तो सबसे पहले पॉइंट पांच, पॉइंट तीन और पॉइंट दो को जोड़ते हैं तो हमारे पास एक निकल आएगा। तो बारह एक तेरह, ठीक है, तेरह दस कितना हो जाएगा तेईस, तेईस पांच कितना हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है, और अट्ठाईस बीस कितना हो जाएगा अट्ठाईस अड़तीस अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास और पचास आपका कितना हो जाएगा तीस, अस्सी। तो यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा अस्सी। अब अगर इसका परसेंट बनाएंगे तो आपका कितना, परसेंट नहीं भी बनाना तो आप इसका रेशियो बना लो, रेशियो कितना बनेगा आपका तीन बटे पाँच बनेगा, और तीन बटे पाँच कितना होता है, एक बटे पाँच आपका एक बटे पाँच होता है आपका, सॉरी चार आएगा, एक बटे चार रेशियो आएगा।
ओके, कितना आएगा, तीन बटे चार रेशियो आएगा। ओके, तो एक बटे चार कितना होता है, पच्चीस होता है, और तीन बटे चार कितना आपका पचहत्तर परसेंट हो जाएगा। ये बात आपको क्लियर हो गई, आप इसको आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, इतनी आसानी से। ये सब चीजें आपकी बिल्ड तभी होंगी जब आप अच्छी प्रैक्टिस करेंगे और मेरे साथ लगातार प्रैक्टिस करते रहेंगे आने वाले एग्जाम तक, तो आपके क्वेश्चन जो है वो चुटकियों में बनना स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर ये इंग्लिश में दे रखा है, इंग्लिश वाले बच्चे देख लें भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन कहता है कि थीटा बराबर 45 डिग्री दे रखा है तो two cosec square theta plus two sec, two sec square theta क्या हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन को मैं यही कहूंगा कि आप लोग होमवर्क में क्या करो, इतने इजी क्वेश्चंस अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो आप लोग जो है वो अभी आपकी जो है वो प्रिपरेशन अच्छी नहीं है। इतने मतलब इतने बच्चों वाले क्वेश्चन तो यार आपको आने ही चाहिए, ठीक है। ये अगर मैं सिखाने बैठूंगा तो आपकी क्लास की ड्यूरेशन और लंबी हो जाएगी और आपको मजा नहीं आएगा भाई क्लास देखने में, ठीक है। तो इन क्वेश्चन को सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, राइट आंसर आपका यहाँ पर दस आएगा। I hope इस क्वेश्चन को कर लेंगे। अगर फिर भी आप इन क्वेश्चन को नहीं कर पा रहे तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना कि सर एक एक क्वेश्चन सॉल्व करो, चाहे जितना भी ईजी हो, तो मैं उसको भी सॉल्व करवा दूंगा। ओके, चलो अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है यहाँ पर, ये भी देखिए ये होमवर्क का क्वेश्चन है। आपको यहाँ पर क्या करना है भाई, यहाँ पर जोड़ना घटाना है बस है। आपको एल एम पी के, एल और एम के कुल वेतन और पी और क्यू के कुल वेतन का अनुपात आपको बताना है, ठीक है। और आंसर यहाँ पर मैं आपको बता दूं क्या है, आंसर I think इक्कीस या तेईस या इक्कीस है, ठीक है। लेकिन आप लोग चेक कर लेना, मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना कि इसका राइट आंसर क्या है, ठीक है। चलो इतने इजी क्वेश्चंस मैं नहीं सॉल्व करवाऊंगा, फालतू में क्लास की जो है वो ड्यूरेशन लंबी हो जाएगी। ओके, चलो ये भी इंग्लिश का सेक्शन है भाई उसी क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन कहता है कि पांच विषय, पांच विषय में से पहले तीन विषय में राकेश के औसत अंक पचहत्तर थे और अंतिम तीन विषय में औसत अंक बयासी थे। यदि तीसरे विषय में उसके अंक छाछठ थे तो सभी पांच विषय में उसके औसत अंक कितने हो जाएंगे। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चे इस क्वेश्चन को स्किप कर देते हैं क्योंकि उनको अप्रोच ही नहीं पता है कि इस क्वेश्चन को कैसे चुटकियों में सॉल्व किया जाएगा, कैसे इसको पंद्रह से बीस सेकंड में सॉल्व किया जाएगा। तो मैं अब आपको बताता हूं कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। टोटल आपके सब्जेक्ट दे रख, दे रखे हैं आपके कितने, पांच, लेकिन पहले तीन, मतलब पहले तीन का मतलब है पहला, दूसरा और तीसरा। पहले तीन का जो एवरेज दे रखा है, पहले तीन का एवरेज आपका कितना दे रखा है, सेवेंटी फाइव दे रखा है। ओके, इसको थोड़ा दूर लिखता हूं ताकि आपको क्लियर नजर आए, ठीक है। सेवेंटी फाइव एवरेज दे रखा है, ये बात क्लियर है। और उसने आगे बोला है कि अंतिम तीन, अंतिम तीन का मतलब है तीसरी, चौथी और पांचवी संख्या का जो एवरेज दे रखा है वो कितना दे रखा है, वो हमारा दे रखा है बयासी। ओके, और हमसे पूछा कितनी संख्याओं का गया, हमसे पूरी पांच संख्याओं का एवरेज पूछा गया, लेकिन यहां पर तो भाई ये तीन तीन छह का दे रखा है। लेकिन यहां पर एक चीज इसने दे दी गिवन कि ये जो कॉमन संख्या है तीसरी, उसका एवरेज इसने दे दिया छाछठ। ये बात आपको क्लियर होगी, उसने कॉमन संख्या का एवरेज दे दिया छाछठ। अब हम इसी कॉमन संख्या को क्या मान लेंगे, हम बेस मान लेंगे, इसी कॉमन नंबर को बेस मान लेंगे और कॉमन नंबर को बेस मानकर हम इसको करेंगे। यहाँ पर ये जितने ज्यादा हैं उनको जो है वो निकाल कर हम दस से सॉरी इसे पांच से डिवाइड कर देंगे और वो जो आएगा वो हम छाछठ में जोड़ देंगे और वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर छाछठ से ये कितना ज्यादा है, छाछठ से ये ज्यादा है आपका छाछठ, आई थिंक नौ ज्यादा है, ठीक है। और अगर बात करेंगे छाछठ से ये कितना जाता है तो आपका छाछठ छाछठ छः चार चार, ये सोलह ज्यादा है आपका, ठीक है, ये कितना ज्यादा है, सोलह ज्यादा है। ये बात आपको क्लियर होगी। अगर एक का नौ ज्यादा है तो तीन लोगों का कितना ज्यादा हो जाएगा, ये सत्ताईस ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं एवरेज में, ठीक है। और अगर ये एक का सोलह ज्यादा है तो तीन लोगों का कितना ज्यादा हो जाएगा, अड़तालीस ज्यादा हो जाएगा। ये बात आपको क्लियर है। तो ओवरऑल आपका ज्यादा कितना आ गया, आठ सात पंद्रह, ठीक है, और चार दो छह छह एक सात, पचहत्तर आपका ज्यादा निकला है, प्लस का पचहत्तर निकला है। अब अगर प्लस का पचहत्तर आपका निकला है तो ये कितने में डिवाइड होगा, ये पांच में डिवाइड होगा, क्योंकि एवरेज हमें पांच लोगों का निकालना है, तो आपका कितना निकल के आएगा, पंद्रह निकल के आएगा, ठीक है। और इसी पंद्रह को अगर हम छाछठ में जोड़ देंगे तो छह पांच ग्यारह और छह एक सात एक आठ, इक्यासी आपका जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। I hope ये मेथड आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। ऐसे मेथड से रिलेटेड जो आपके कॉन्सेप्ट समझ नहीं आते उनकी एक सेपरेट वीडियो में क्वेश्चन की जो है वो कहां पर डालता हूं, इसी चैनल के ऊपर डालता हूं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई और बेल आइकन को दबा लो। ये जो कॉन्सेप्ट के जो छोटे छोटे वीडियोस हैं वो भी मैं अपलोड करता रहता हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कॉन्सेप्ट समझ नहीं आते हैं कि सर ये अप्रोच आप कैसे लगा देते हो। वहां पर मैंने आपको डिटेल में समझाया होता है कि आखिर ये जो कॉन्सेप्ट है वो कैसे काम करता है, आखिर इसके अंदर क्या किया जाता है, क्या स्टेप अप्लाई किए जाते हैं, क्या प्रोसेस होता है, वो सारी बातें वहां पर मैं आपको समझाता हूं। इसीलिए जो छोटी छोटी वीडियो डालता हूं आठ मिनट दस मिनट की, उनको देखा करो, क्योंकि उनके अंदर जो भी कॉन्सेप्ट सिखाता हूं उसके बाद आपके वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं। पूरे मैथ के अंदर पंद्रह से बीस कॉन्सेप्ट हैं जिनसे आप अट्ठारह क्वेश्चन कर सकते हैं अपने पेपर सेट के। तो वो सभी कॉन्सेप्ट मैं धीरे धीरे आपके सारे क्लियर करवा दूंगा और जब मैं आपको सेट करवाऊंगा तो वो कॉन्सेप्ट आपके माइंड में यहां पर छपे होंगे और जब मैं आपको करवा रहा हूं तो आप उस चीज को गेन कर पाएंगे, हाँ सर इस चीज को इस तरीके से करवा रहे हैं, ये मेथड सर ने इस तरीके से पढ़ाया था, इसीलिए क्वेश्चन बहुत ईजी हो रहा है। ओके, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि तीन क्रमबद्ध सम संख्याओं का योग कितना है, 126 है। पहली छोटी और सबसे बड़ी संख्या का गुणनफल क्या हो जाएगा। देखिए अगर बात करेंगे तीन क्रमबद्ध संख्या, तो हमने माना एक संख्या जो है वो x है और अगली संख्या जो है वो x प्लस टू है और सबसे पहली संख्या क्या है वो x माइनस टू है। हमने ये तीन संख्याओं को मान लिया, ये बात क्लियर है। अगर हम इन तीनों का योग करेंगे तो कितना आ जाएगा, x x x three x आ जाएगा। ओके, थ्री एक्स आ जाएगा। अगर दो को जोड़ेंगे तो प्लस माइनस कर जाएगा तो थ्री एक्स इसका योग आएगा और ये योग दे रखा है 126 के बराबर। कितना दे रखा है, 126 के बराबर दे रखा है। अगर हम यहाँ पर x निकालेंगे तो x कितना लगेगा, निकलेगा, तीन चौकू बारह, तीन दूनी छह, बयालीस निकल के आएगा x। तो हमारे नंबर्स क्या हो जाएंगे, अगर बयालीस में से आपका माइनस दो होगा तो ये आ जाएगा नंबर चालीस और ये आपका फोर्टी टू एक्स निकल के ही आया और ये कितना हो जाएगा चवालीस। अब क्वेश्चन के अंदर पूछा सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या का गुणनफल, तो यार सबसे बड़ी संख्या आपकी कितनी है, फोर्टी फोर है, सबसे छोटी कितनी है आपकी चालीस है, ठीक है। अगर इसको सॉल्व करेंगे तो चार चौकू सोलह, ठीक है, और चार चौकू सोलह एक सत्रह, तो आपका सत्रह सौ साठ आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन दिया हुआ है। क्लियर हो गया। ऐसे क्वेश्चन को किया जाता है, तभी ये क्वेश्चन जो है वो चुटकियों में मतलब पांच से दस सेकंड में हो जाएंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो।
अगला क्वेश्चन कहता है एक त्रिभुज की भुजाएँ 12 सेमी, 9 सेमी और फिर 9 सेमी दिया है, तो इस त्रिभुज की परिवृत्त त्रिज्या क्या हो जाएगी। परिवृत्त त्रिज्या निकालने के लिए आप सभी को एक फॉर्मूला मैंने बताया है कि आर बराबर आपका कितना हो जाएगा, A into B into C बराबर आपका 4 एरिया। ये क्या है, एरिया, मतलब ये जो आपकी भुजाएँ दे रखी है इस भुजाओं द्वारा बने हुए ट्रायंगल का एरिया। अब देखिए ये ट्रायंगल जो है वो ना ही इक्विलेटरल ट्रायंगल है ना ही ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो इस ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए हम कौन सा कॉन्सेप्ट लगाएँगे, हम हीरोज का फॉर्मूला लगाएँगे। और अब अगर मैं आपको हीरोज का फॉर्मूला यहाँ पर बताऊँगा तो क्लास इतनी लंबी हो जाएगी। शुरुआत में मैंने आपको जो सेट कराया उनके अंदर दो तीन क्लासों में हीरोज का फॉर्मूला अच्छे से कराया, क्योंकि हीरोज के फॉर्मूले के बेस पर तीन चार क्वेश्चन आए थे, वहाँ पर हर क्वेश्चन के अंदर हीरोज का फॉर्मूला लगाना, लगाया मैंने आपको सिखाया है। तो अब यहाँ पर मैं आपको हीरोज का फॉर्मूला लगाना नहीं सिखाऊँगा, मैं सीधे हीरोज का फॉर्मूला डायरेक्टली लगा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको फॉर्मूला नहीं लिखाऊँगा। तो फॉर्मूला क्या होता है आपका, इसको हम जोड़ेंगे, बारह नौ कितना हो जाएगा, इक्कीस नौ तीस, तीस का आधा कितना हो जाएगा पंद्रह, ठीक है। पंद्रह में से अगर हम कितना बारह माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका तीन आ जाएगा। अगर पंद्रह में से नौ माइनस करेंगे तो छह आ जाएगा, फिर नौ माइनस करेंगे तो छह आ जाएगा। तो यहाँ से आपका एक तो छह बाहर निकल के आएगा और एक कितना निकल के आएगा, तीन बाहर निकल के आएगा, और अंडर रूट में क्या बचेगा आपका पांच। तो आपका जो एरिया निकल के आया, एरिया आपका कितना निकल के आया, अठारह रूट पांच निकल के आया, ठीक है, अठारह रूट आपका पांच एरिया निकल के आया। तो हम इसे साइड में लिख लेते हैं कि एरिया हमारा कितना निकल के आया, अट्ठारह रूट पांच। ओके, आगे फर्दर हमें सॉल्व करना है इसलिए हम वहां पर इसको लिख रहे हैं, इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है। और इतना बड़ा बड़ा भाई मेरे भाई इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि आपको जो है वो ये सारी चीजें बिल्कुल क्लियर हो सके। एक मिनट, ओके, ये सब चीजें आपको प्रॉपर क्लियर हो सके इसीलिए इतना बड़ा बड़ा लिख रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मोबाइल पर देखते हैं तो उनको जो है वो छोटा दिखाई देता है। ओके, चलो इसको आगे हम अगर फर्दर सॉल्व करें तो आर हमें निकालना है, हमें परिवृत्त निकालना है। आर बराबर एबीसी कितना दे रखा है हमारा, बारह इंटू नौ, ठीक है, इंटू नौ, और आगे दे रखा है फोर इंटू एरिया हमारा कितना दे रखा है, अट्ठारह रूट पाँच। ओके, आगे अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले काटते हैं भाई, चार से ये कट जाएगा तीन बार, ठीक है, और ये नौ से कट जाएगा दो बार, तो हमारा क्या आंसर आएगा, हमारा आगे हमारा आएगा नौ त्रिक सत्ताईस अपॉन आपका आएगा दो रूट पाँच। ओके, अब यहाँ पर देखिए दो रूट सत्ताईस, दो रूट पाँच दिया नहीं है, तो हम इसका क्या करेंगे, आगे हम फर्दर सॉल्व करेंगे, रूट फाइव का ऊपर गुणा करेंगे और रूट फाइव का नीचे गुणा करेंगे। ओके, तो हमारा ये आगे क्या निकल के आएगा, आगे निकल आएगा सत्ताईस रूट पाँच, और रूट फाइव रूट फाइव का गुणा होगा तो पांच आएगा, पांच दूनी दस, आपका क्या सत्ताईस रूट पांच बटे दस आपका कहां पर सी में आपको आंसर दिखाई दे रहा है, तो सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि सात सेमी त्रिज्या वाले तीन वृत्त इस प्रकार रखे गए हैं कि प्रत्येक वृत्त अन्य और अन्य दो वृत्त स्पर्श करते हैं, इन तीनों वृत्त से घिरे भाग का क्षेत्रफल क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को करने के लिए तीन आपको वृत्त बनाने पड़ेंगे, उनको आपस में स्पर्श करवाना पड़ेगा, ठीक है। हमने ये बनाया एक वृत्त, ठीक है, फिर उसके बाद हमने एक और वृत्त बनाया।
ठीक है, और इनको क्या किया, आपस में इनको स्पर्श करवा दिया, ठीक है, इसको स्पर्श करवा दिया। अब तीसरा वृत्त भी बनाएंगे हम, ये लीजिए तीसरा वृत्त बना दिया और इसको भी आपस में इसके साथ स्पर्श करवा दिया। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब अगर इनके सेंटर की बात करें तो आपको पता होगा कि इसका सेंटर ये होगा और इसका सेंटर ये होगा और इसका सेंटर ये होगा, ठीक है। अब अगर इनको हम इनके सेंटर्स को आपस में मिला दें, ठीक है, इनको आपस में सेंटर्स को मिला देते हैं, चलिए ये लीजिए आपस में इसके सेंटर्स को मिला देते हैं, ठीक है, ये सेंटर को मिला दिया, ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर देखिए देखने वाली बात क्या है, देखने वाली बात है हमसे पूछा क्या गया है, इन दो वृत्त के घिरे हुए भाग का, तीनों वृत्त जो है उनके घिरे हुए भाग, ये जो आपका भाग दिखाई दे रहा है ना, हमें ये निकालना है, ठीक है। अब ये निकालना है, आपको पता है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाएगा, क्यों बन जाएगा, देखिए अगर ये ये त्रिज्या सात है तो ये भी आपकी सात हो जाएगी, अगर ये सात है तो ये भी सात हो जाएगी, और ये त्रिज्या सात है तो ये भी सात हो जाएगी। तो ए बराबर चौदह का आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया, ये बात आपको क्लियर हो गई, ठीक है। अगर आप इस इक्विलेटरल ट्रायंगल में से आपके ये, आपके ये वाला कोण, ये वाला आपका सर्कल, सॉरी ये वाला सर्कल और ये वाले सर्कल, आपके तीन जो है वो सर्कल साठ साठ डिग्री के, इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो कितना होता है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल के जो एंगल होते हैं वो कितने होते हैं, साठ साठ डिग्री होते हैं। ये तीनों साठ साठ डिग्री हो गए। अगर मैं इस सर्कल का आपको दिखाता हूं, पहले सर्कल दिखाता हूं आपको, वो चीज़ क्लियर हो जाएगी, तब आपको समझ आ जाएगा मैं कर क्या रहा हूं, ठीक है। देखिए अब ये सर्कल हो गया, ठीक है। अगर मैं सर्कल के अंदर बात करूं, ये आपका सेंटर हो गया, सपोज करिए ये आपका क्या हो गया, ये आपका सेंटर हो गया, ठीक है। अब सेंटर में से अगर मैं बात करूं, ये आपका ऐसे एक और ये सॉरी ये, और अगर मैं इसका 60 डिग्री निकाल दूं यहाँ से, क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक है। ये अगर सर्कल का ये 60 डिग्री मैं निकाल दूं तो ये वाला बचता है ना, तो हम वही कर रहे हैं, इस राइट एंगल ट्रायंगल में से ये तीन जो हैं ऐसे कटे हुए भाग मैं निकाल दूंगा, एक दो तीन भाग, ठीक है। किसमें से, इक्विलेटरल ट्रायंगल में से ये तीन सर्कल के भाग निकाल दूंगा तो हमारा ये बचा हुआ भाग निकल के आ जाएगा, है ना। चलो वही काम करते हैं, अब इसको मिटाते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला लगाते हैं। इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है, रूट थ्री, ठीक है, बाई फोर ए स्क्वायर, ये बात पता है। माइनस आप क्या करेंगे, आपको माइनस करना है पाई आर स्क्वायर, तीन सर्कल हैं साठ साठ के, तो कितने माइनस करने हैं, एक सौ अस्सी बटे तीन सौ साठ, तीन सौ साठ में से आपको एक सौ अस्सी के तीन माइनस करने हैं ना। अब इस फॉर्मूले के अंदर आपको क्या करना है, वैल्यू पुट करनी है। वैल्यू पुट करनी है तो सबसे पहले करते हैं रूट थ्री बाई फोर, आपकी जो है वो भुजा कितनी है, भुजा आपकी कितनी है चौदह, तो हम करते हैं चौदह इंटू चौदह, माइनस करते हैं, पाई का मान कितना होता है, पाई का मान बाईस बटे सात होता है, ओके, इंटू आर आपकी कितनी है, तो आर तो अभी त्रिज्या तो सात ही है ना, तो त्रिज्या हम करेंगे सात, ठीक है, इंटू सात, अगर हम इसको आगे काटे तो ये एक बटा दो आपका निकल आएगा ना, एक बटा दो, तो हम यहाँ पर आपका डायरेक्टली हम गुणा कर देते हैं एक बटा दो। ये बात आपकी क्लियर हो गई। अब आगे देखिए इसको सॉल्व करते हैं। अगर हम इसको काटे दो दूनी चार, ठीक है, दो सौ चौदह, ठीक है, सात आ गया, फिर दो से काटे तो आपका ये सात बार चला जाएगा, है ना। और अगर यहाँ पर हम सात का इससे काट दें और उसके बाद आपका दो से ग्यारह को काट देते हैं तो आपका कितना निकल के आएगा, ठीक है, कितना निकल के आएगा, सात सत्ते उनचास, तो उनचास रूट थ्री माइनस आपका कितना निकल गया, ग्यारह दूनी, सॉरी ग्यारह सत्ते सतहत्तर। तो यही तो आपका राइट आंसर निकला है जो आपका ए ऑप्शन में। तो ये जो बचा हुआ पार्ट था वो कितना, उनचास रूट थ्री माइनस सतहत्तर। ये जो आपको कॉन्सेप्ट लगा है यही कॉन्सेप्ट से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, इसके अलावा किसी भी कॉन्सेप्ट से इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं किया जा सकता है। ओके, सिंपली आपको पता होना चाहिए कि ये जो आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल बनेगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल के अंदर 60 डिग्री 60 डिग्री के तीनों कोड होते हैं और हम क्या करेंगे, इक्विलेटरल ट्रायंगल में से इन तीन सर्कल्स को माइनस कर देंगे। जो सर्कल है वो 60 डिग्री के हैं और इसीलिए हमने तीन सर्कल 180 डिग्री लिए हैं, ठीक है। एक पूरा सर्कल 360 का होता उसमें से हम क्या करेंगे, तीन 180 के माइनस कर देंगे। क्लियर है? आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, आयुष और अभिषेक का वजन आठ अनुपात पांच के अनुपात में है। अभिषेक का वजन चालीस प्रतिशत बढ़ जाता है और आयुष और अभिषेक दोनों का कुल वजन साठ परसेंट बढ़ जाता है। यदि कुल वजन 104 किलोग्राम हो जाता है तो वृद्धि के बाद आयुष का वजन कितना हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को भी बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाए हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को भी बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाते हैं। एक मिनट बच्चों, चलिए ओके, चलिए तो यहाँ पर देखिए अगर हम बात करेंगे सबसे पहले इनको डिनोट, अभी आप बात करते हैं आयुष की, तो आयुष को ए वाई लिख देते हैं, ठीक है, अभिषेक को हम क्या कर देते हैं, ए बी से डिनोट कर देते हैं, और यहाँ पर आयुष प्लस अभिषेक, ठीक है, इनका अनुपात कितना दे रखा है, आयुष का दे रखा है आपका आठ अनुपात, ठीक है, और अभिषेक का दे रखा है पांच अनुपात, इन दोनों का अनुपात कितना हो जाएगा, तेरह। अब देखिए इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अभिषेक का चालीस परसेंट बढ़ गया। अब देखिए इधर हम सॉल्व करते हैं, अगर पांच का हम चालीस परसेंट बढ़ाएंगे, एक मिनट चार्जर लगाइए भाई, लैपटॉप का चार्जर। चलिए, सो बैटरी का थोड़ा इशू हो गया था, बैटरी मैंने कनेक्ट कर ली है। अब आगे बढ़ते हैं अगली क्लास के अंदर। चलिए यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि आयुष का पांच रेशो हो गया, ठीक है, और अभिषेक का, सॉरी आयुष का आठ हो गया, अभिषेक का पांच हो गया, ठीक है, आयुष और अभिषेक का तेरह रेशो हो गया। अगर हम बात करेंगे कि अभिषेक का कितना बढ़ा, अभिषेक का चालीस परसेंट बढ़ा, तो अगर हम इसका फोर्टी परसेंट बढ़ाएंगे तो कितना निकल के आएगा आपका, पाँच चौकू बीस, ठीक है, ये जीरो पाँच चौकू बीस, तो आपका दो निकल के आएगा ना। तो यहाँ पर अगर इसका दो बढ़ गया तो कितना हो जाएगा, सात रेशो हो जाएगा। ये बात आपको क्लियर हो गई। और ओवरऑल कितना बढ़ा है दोनों का, दोनों का तेरह का कितना बढ़ा है, तेरह का बढ़ा है साठ परसेंट।
ओके, तो हम क्या करेंगे, तेरह का साठ परसेंट बढ़ाएंगे, तेरह छंग अठहत्तर, तो क्या निकल के आएगा, सेवन पॉइंट एट निकल के आएगा। अब देखिए यहाँ पर अगर सेवन पॉइंट एट निकल के आ गया तो ये कितना बढ़ गया, बीस पॉइंट कितना हो गया, बीस पॉइंट आठ हो गया ना। ये बात आपको क्लियर हो गई, बीस पॉइंट आठ हो गया। और ये जो बीस पॉइंट आठ है बढ़ने के बाद कितना एक सौ चार के बराबर हो जाएगा, ये बात आपको क्लियर है। चलिए अब अगर हम इसको कर दें हम कितने, एक सौ चार के बराबर, ठीक है, एक सौ चार के बराबर करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, एक रेशियो बराबर पांच निकल के आएगा। ये बात क्लियर है, आप लोग आगे फर्दर इसको सॉल्व कर लेना। मैं डायरेक्ट एक रेशियो बराबर पांच निकल के आएगा। अगर एक रेशियो बराबर पांच निकल के आ गया तो आपका अभिषेक कितना हो जाएगा, बढ़ने के बाद सात पंजे पैंतीस, तो इसका जो है वो कितना निकल के आएगा, पैंतीस के जी निकल के आ जाएगा। ओके, और अगर अभिषेक का 35 केजी है बढ़ने के बाद, तो आपका बढ़ने पर टोटल तो 104 था, 104 में से अगर 35 माइनस करेंगे तो 69 आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो 69 आपका, सॉरी 69 किसका एवरेज हो जाएगा, वो आयुष का एवरेज हो जाएगा, सिंपली आपका निकल आएगा। तो यही निकालने का तरीका है। अगर आप और कोई मेथड लगाते हैं तो आप मुझे बता देना कि इससे शॉर्ट मेथड भी कोई है, जो मुझे पता था मैंने आपको बता दिया, क्योंकि मुझे नहीं लगता है इससे कोई शॉर्ट मेथड है। ओके, यही सबसे बेसिक और सबसे शॉर्ट मेथड है, इसी से इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि पंद्रह का क्यूब प्लस चार का क्यूब, पंद्रह का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर माइनस के। तो यहाँ पर यार सिंपली इनकी वैल्यूज को रखना है। पंद्रह का अगर क्यूब करेंगे तो तैंतीस सौ पचहत्तर आ जाता है। ओके, तैंतीस सौ पचहत्तर प्लस चार चौकू सोलह चौकू चौंसठ आ जाएगा, है ना। और अगर आगे इसको सॉल्व करेंगे तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, ठीक है, और प्लस चार चौकू सोलह, ठीक है, और माइनस का के बराबर आपका हो जाएगा उन्नीस। आगे अगर इसको जोड़ेंगे, अगर ऊपर जोड़ेंगे तो पाँच चार नौ हो जाएगा, ठीक है, और सात छः तेरह का तीन, ठीक है, उसके बाद आपका चार आ जाएगा तो चौंतीस सौ आपका उनतालीस। नीचे कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस में अगर हम छः जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह, ठीक है, दो एक तीन एक चार, तो चार सौ इकतालीस, सॉरी दो सौ इकतालीस, दो सौ इकतालीस माइनस आपका के बराबर आपका उन्नीस हो गया। अगर आगे फर्दर इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री फोर थ्री नाइन बराबर आपका उन्नीस, उन्नीस का एक से उन्नीस एक कम उन्नीस, उन्नीस चौकू छिहत्तर, ठीक है, छिहत्तर एक सतहत्तर हो गया, ठीक है, उन्नीस दूना अड़तीस, और अड़तीस कितना हो जाएगा, अड़तीस आठ सात पंद्रह पैंतीस, उन्नीस दूना पैंतालीस आपका हो जाएगा, ठीक है, और माइनस आपका उन्नीस के हो जाएगा। अगर इसको बराबर के उधर ले जाएं तो यहाँ पर आपका हो जाएगा उन्नीस के, ठीक है, और चौंतीस में से उनतालीस को माइनस करेंगे तो नौ में से नौ गया आपका जीरो हो गया, ठीक है, और अगर बात करेंगे सात में से तीन जाएगा आपका चार हो जाएगा, और पाँच में से चार जाएगा तो एक, और फिर एक, तो के का मान कितना निकल के आ गया, उन्नीस छक्का एक सौ चौदह, साठ आपका मान निकल के आया के का, ये आपका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है कि यहाँ पर आपको बताना है इनमें से कौन सा सबसे छोटा है। तो यार देखो, अगर आप 25 का क्या निकालोगे, सॉरी।
पच्चीस का क्या निकालोगे आप, पच्चीस का निकालोगे रूट बारह, तो यही तो सबसे छोटा होगा, बल्कि ये, ये तो सबसे बड़ा होगा ना। अगर चौदह का क्यूब निकालोगे तो ये तो जो है वो बड़ा होगा, पच्चीस का आपको बारह, बारह रूट निकालना है तो ये सबसे छोटा हो गया ना, तो यही आपका क्या होगा, सबसे छोटा आंसर हो जाएगा। सॉरी बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। ये चुटपुट से क्वेश्चन होते हैं जो आपको एक्चुअल में पता होने चाहिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है एक प्रारंभिक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात एक अनुपात चार के अनुपात है। मिश्रण में दूध और दूध मिलाया जाता है तो जिससे दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक हो जाता है, तो प्रारंभिक मिश्रण के प्रतिशत के रूप में कितना दूध मिलाया गया था। प्रारंभिक मिश्रण के रूप में आपको बताना है। सब, सबसे पहले हम लेते हैं मिल्क एंड वाटर। मिल्क और वाटर का अनुपात एक अनुपात चार दे रखा है। अगर हम यहाँ पर आपका मिल्क प्लस करेंगे, मिल्क प्लस करने के बाद एवरेज क्या बन गया, यहाँ पर आपका दो अनुपात एक आ गया। क्या आ गया, अनुपात आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मिल्क तो आपका जुड़ा है ना, लेकिन यहाँ पर आपका वाटर तो जुड़ा नहीं है, तो वाटर को हम बराबर करने के लिए इसमें अगर चार से गुणा करेंगे तो इसमें भी आपका चार से कर देंगे गुणा, तो ये वाला आपका बराबर हो जाएगा। इसको हम डायरेक्ट लिख देंगे, इसको हम मिटा देते हैं, इसको डायरेक्ट लिख देंगे, आपका कितना रेशियो लिख देंगे, हम इसे लिख देंगे सॉरी चार रेशियो आठ, है ना, चार रेशियो लिख देंगे आठ। ये बात आपकी क्लियर हो गई। अब देखिए इसने बोला है कि प्रारंभिक मिश्रण के प्रतिशत के रूप में कितना दूध मिलाया गया, तो प्रारंभिक मिश्रण तो आपका पांच था और कितना मिलाया गया है, एक से आठ हो गया तो सात मिलाया गया है ना, इंटू हंड्रेड, ठीक है। और एक रेशियो बराबर आपका क्या होता है, एक बटे पांच कितना होता है आपका, एक बटे पांच होता है बीस, और बीस सते एक सौ चालीस, तो एक सौ चालीस परसेंट आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि यहाँ पर आपका ए ऑप्शन में दिया हुआ है। आई होप ये भी क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक है, मतलब आपका अंकित मूल्य जो मार्क प्राइस है वो किससे अधिक है, वो सीपी से अधिक है। कितना अधिक है, बीस प्रतिशत। मतलब अगर आपका ये मार्क प्राइस छह है तो सीपी आपका कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा। आगे बोला है दुकानदार अपनी वस्तु को बेचने के लिए अधिकतम कितने प्रतिशत की छूट दे दे सकता है जिससे उसकी कोई हानि ना हो। अब देखिए आप कोई चीज पांच रुपए की लाए थे, उसको आपने बढ़ाकर छह रुपए कर दिया। अब अगर आप उसे पांच में ही बेच देंगे तो आपको कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होगा। आपने कोई चीज दस रुपए की लेके आए और ठीक है उसका प्राइस बढ़ा दिया आपने बारह रुपए, लेकिन आप कह रहे हैं उसको छूट देकर आप दस रुपए में बेच रहे हैं, तो दस की लेके आए थे तो दस में ही बेच रहे हैं, वही चीज यहाँ पर है। तो आपको क्या करना है, छह पर आपको कितने की छूट देनी है, छह पर आपको एक की छूट देनी है, तो आपका कितना आंसर हो जाएगा, सोलह सोलह पॉइंट छाछठ, आपका ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक चीज और सभी लोग नोट कर लो भाई, ये जो रेशियो मैं आपको बताता हूँ, सीधे वन बाई सिक्स कह देता हूँ कि सोलह पॉइंट छाछठ हो जाएगा, एक बटे चार मैं बोल देता हूँ पच्चीस परसेंट हो जाएगा, एक बटे चार मैं बोल देता हूँ सॉरी एक बटे पांच बोल देता हूँ बीस परसेंट हो जाएगा। तो ये चीजें आपको सीखने के लिए सबसे पहले आपको रेशियो परसेंट सीखना पड़ेगा। उसकी एक सेपरेट वीडियो मैं डाल चुका हूँ, उसको आप लोग देख लेना, और जिन लोगों ने नहीं देखा है कमेंट बॉक्स में बता देना भाई, उनको जो है मैं उसका लिंक दे दूंगा। ओके चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ो। अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है, x square plus one upon x square बराबर अड़तीस है, तो x minus one upon x का मान क्या होगा। देखिए इस कॉन्सेप्ट को समझने से पहले मैं आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, क्योंकि अगर कॉन्सेप्ट समझ लिया तो आगे आने वाले टाइम में जो भी क्वेश्चन इस टाइप के मिलेंगे आप उन क्वेश्चन को चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। ओके चलो कॉन्सेप्ट है कि अगर आप x square plus one upon x square बराबर अगर आपको p दे रखा है और आपको जाना कहाँ है, आपको जाना है x plus one upon x पे, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, p में आप दो जोड़ देंगे और आप इसका अंडर रूट ले लेंगे और यहाँ से जो निकलेगा वही आपका जो है ये इसका आंसर होगा। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि x square plus one upon x square आपका p दे रखा है, ठीक है, और आपको कहाँ जाना है, आपको जाना है x minus one upon x पे, ठीक है। तो आप यहाँ क्या करेंगे, आपको माइनस में जाना है, इसमें से आप माइनस दो करो और आप इसका अंडर रूट ले लो और ये जो निकल के आएगा इसका आंसर वही इसका जो है वो आंसर होगा x माइनस एक्स का। ये बात आपको क्लियर हो गई। अब यहाँ पर देखिए क्या है, प्लस से माइनस में जाना तो 38 में आपको दो माइनस करना होगा, तो ये कितना निकल के आएगा, 36 निकल के आएगा, और 36 का अगर अंडर रूट लेंगे तो 6 आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को करने के लिए मैंने तो आपको तीन मिनट में आपको कॉन्सेप्ट समझाया, लेकिन जब अगली बार ये क्वेश्चन आपको दिखेगा तो आप कहेंगे सर प्लस से हम माइनस में जाना है तो हम इसमें माइनस दो करेंगे, दो का माइनस दो करेंगे तो छत्तीस आ गया, छत्तीस का अंडर रूट लेंगे तो यहाँ पर आका आ जाएगा। तो क्वेश्चन मैं क्यों कहता हूं कि आप पांच सेकंड में या दस सेकंड में कर लेंगे, मैं आपको अप्रोच सिखा दूंगा, कॉन्सेप्ट सिखा दूंगा। जब अगली बार ये क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो आप उसको अप्रोच और कॉन्सेप्ट लगाकर ट्रिक बनाकर आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, है ना। तो मैं ये नहीं कहता हूं कि आपको ट्रिक ही सिखाऊंगा, पहले आपको कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, ट्रिक अपने आप आपको याद हो जाएगी और कोई भी ट्रिक आपको याद नहीं करनी पड़ेगी, ये भी बता दे रहा हूं। आप बार बार जो है वो सेट के अंदर इन ट्रिक्स को सीखेंगे, इन कॉन्सेप्ट को सीखेंगे और आपके माइंड में ये छप जाएगी। फिर आपको कोई ट्रिक नहीं लगानी, आपके सामने क्वेश्चन आएगा वो आपके माइंड में तुरंत रिकॉल हो जाएगा कि ये कॉन्सेप्ट लगना है और वही ट्रिक बन जाती है। कभी कोई ट्रिक नहीं होती है, कॉन्सेप्ट आपने अच्छे से समझ लिया, उसको शॉर्ट में कर लिया और वही ट्रिक बन जाती है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक, एक जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर आंतरिक कोण का मान क्या है यदि इस जीवा द्वारा परिधि पर बनाया गया कोण छाछठ है। तो सिंपल सी बात है, हम सबसे पहले एक आपको क्या लेते हैं, एक वृत्त लेते हैं। ये कॉन्सेप्ट भी आपने जो है वो पढ़ा होगा। ये हमने एक लिया वृत्त, ठीक है, और हमने इस पर डाली एक जीवा। ये लो भाई, हम एक जीवा डाल देते हैं, हमने एक जीवा डाल दी, ठीक है। माना जीवा क्या है हमारी, जीवा हमारी ए बी है, ओके, ए बी जीवा है और ये हमारा केंद्र है, ठीक है। अब इसने बोला है कि जीवा द्वारा वृत्त के केंद्र पर आंतरिक कोण का मान बताना है, मतलब आपको मान बताना है कौन सा, ये वाला, ठीक है, ये वाला आपको मान बताना है। लेकिन इसमें इसने दिया क्या है, इसमें परिधि पर बना हुआ कोण इसने बता दिया है कि सर 66 होगा, ये बात इसमें क्वेश्चन के अंदर गिवन है। ओके, तो आपने एक प्रॉपर्टी सीखी होगी कि जो जीवा द्वारा केंद्र पर बना हुआ कोण जो होगा परिधि पर बने हुए कोण का क्या होगा, ये दोगुना होगा। ये बात आपने सीखी है। तो x का मान कितना दे रखा है, x का मान आपका 66 दे रखा है, तो 2x का मान कितना हो जाएगा, 2x का मान हमारा कितना हो जाएगा 132।
तो आपका सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ओके, प्रॉपर्टी मैंने क्या बोली, जीवा द्वारा केंद्र पर बना हुआ कोण जो है वो परिधि पर बने हुए कोण का दो गुना होता है। ये बात आपको क्लियर है, तुरंत आप इस क्वेश्चन को कर लेंगे। आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि a plus B plus C बराबर जीरो है तो a cube minus b cube plus c cube का मान क्या होगा। देखिए आप सभी को पता है कि फॉर्मूला होता है a cube plus b cube, ठीक है, और plus c cube minus three A B C, three A B C बराबर होता है a plus B plus c, ठीक है, ये आपका ब्रैकेट लग गया। और फिर अगले ब्रैकेट में क्या होता है, a square plus b square और प्लस सी स्क्वायर, आगे होता है minus A B minus B C और माइनस सी ए। ओके, ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए अगर आप a plus B plus C की जीरो वैल्यू पुट कर देंगे तो ये सारी चीज क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी इसके साथ मल्टीप्लाई होने पर। तो आपका क्या निकल के आएगा, A cube plus B cube plus C cube. उधर आपका क्या लगा है, जीरो लगा है, तो ये जीरो के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, थ्री ए बी सी। तो हमसे पूछा तो A cube plus B cube plus C cube का मान है तो थ्री ए बी सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर है, आगे बढ़ें। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि साइन थीटा बराबर थ्री कॉस थीटा है। तो यार अगर हम इसको इस रूप में लिख सकते हैं ना, साइन थीटा अपॉन क्या होता है, कॉस थीटा बराबर आपका क्या दे रखा है, रूट थ्री दे रखा है। और साइन थीटा कॉस थीटा हमारा क्या होता है, टेन थीटा होता है, ये बात आपको पता है। तो टेन थीटा का मान अगर रूट थ्री है तो थीटा का मान कितना हो जाता है, थीटा का मान हमारा हो जाता है साठ। ये बात आपको क्लियर है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो थीटा का मान है वो कितना है, साठ डिग्री है। क्लियर है। चलो अब हम इसको पूरा डिलीट कर देते हैं। आपको थीटा का मान मिल गया, थीटा का मान आपको कितना मिल गया, थीटा का मान मिल गया आपको साठ डिग्री। अब यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं, three into sine square theta का मान, अगर साइन थीटा का मान कितना होता है, one by root three by two होता है ना, तो उसका स्क्वायर करेंगे तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, है ना। प्लस कॉस साठ का मान क्या होता है, कॉस साठ का मान होता है वन बाई टू, पता है ना आपको। चलो टू कॉस साठ का मान डायरेक्टली हम वन बाई टू लिख देंगे, है ना, और प्लस फाइव। आगे अगर इसको सॉल्व करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, नौ बटे चार प्लस आपका एक बटे दो, ठीक है, अपॉन कितना हो जाएगा, छः। अब देखिए अगर मैं इसको भी दो से गुणा कर दूं और इसको भी आपका दो से गुणा कर दूं तो कितना हो जाएगा, आपका जुड़ जाएगा ना, ये दो बन जाएगा, नौ दो ग्यारह, ग्यारह बटे चार और अपॉन सिक्स, तो आंसर आपका निकल के आएगा ग्यारह बटे छः चौक चौबीस, जो कि आपका सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। क्लियर है ये क्वेश्चन। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, स्टेप वाइज मैं सॉल्व करके दिखा रहा हूं, लेकिन ये जो है वो स्टेप आपको फॉलो नहीं करने हैं। मैं यहाँ पर आपको क्लास के अंदर समझा रहा हूं, इसीलिए एक एक स्टेप मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन आपको ये स्टेप्स फॉलो नहीं करने हैं। आपको जो है वो स्टेप जो है वो जितने आप रिड्यूस कर सके स्टेप उतना आपके लिए अच्छा होगा। ओके, चलो यहाँ पर साइन सी प्लस डी बराबर root root three by two दे रखा है, तो सी प्लस डी बराबर sine root three by two का मान कितना होता है, साइन साठ होता है। ओके, और सी माइनस डी आपका कितना दे रखा है, सेक Sec C minus D two root three, तो ये आपका कितना हो जाएगा, आपका तीस हो जाएगा, ठीक है। सेक, सेक दो बाई रूट थ्री का मान तीस होता है ना, तो अगर हम सी का मान निकालेंगे तो हम इसको जोड़ देंगे, छः तीन, छः तीन नब्बे और नब्बे का आधा पैंतालीस, ओके। और अगर हम डी को निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, साठ में से तीस को माइनस कर देंगे तो बचेगा तीस, तीस का आधा आपका पंद्रह डिग्री, तो आपका पैंतालीस पंद्रह आपका जो है ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है यहाँ पर, ये इंग्लिश में दे रखा भाई, इंग्लिश वाले बच्चे देख लो, मैं हिंदी में क्वेश्चन को सॉल्व करवा रहा हूँ। ये क्वेश्चन की कहा गया है कि नीचे दिया गया रेखा पांच company C D F E G की बचत के व्यय को दर्शाता है। आपको क्या बताना है, आय बराबर आपको दे रखा है बचत प्लस व्यय, कंपनी के कुल व्यय तथा कुल आय का अनुपात बताना। बहुत अच्छा क्वेश्चन है यार, कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप लोग होमवर्क में कर लेना, ठीक है। ये क्वेश्चन सिर्फ आपको अनुपात बताना है। पहले आपको क्या करना है, मैं आपको अप्रोच बता देता हूँ। पहले आपको एक्सपेंडिचर को जोड़ना है, ठीक है, एक्सपेंडिचर को जोड़ना है, फिर सेविंग को जोड़ना है, फिर एक्सपेंडिचर का रेशो लिखना है और फिर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग का रेशो लिखना है, वो आपको यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखो अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है कि नीचे दिया गया बार ग्राफ पांच स्कूल में पुरुष शिक्षक और महिला शिक्षकों की संख्या को दर्शाता है, ठीक है। तो आपको इसमें भी आपको करना पड़ेगा भाई होमवर्क, इसमें भी आपका जोड़ना घटाना है, ठीक है। सबसे पहले पांच स्कूल के शिक्षक को जोड़ लो, पुरुष शिक्षक फिर महिला शिक्षक, उनको आपस में माइनस कर दो। तो ये क्वेश्चंस आप लोग चुटपुट वाले क्वेश्चंस आप लोग खुद करोगे, ठीक है। चलो ये अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मैं समझा देता हूँ। विवेक आठ बजे से आठ बजे से सत्तर किलोमीटर की गति से चलना शुरू कर देता है। विवेक, विवेक के चार घंटे के बाद नीरज उसी दिशा में एक सौ बीस किलोमीटर गति से चलना शुरू कर देता है। निम्नलिखित में से कौन, कौन सा कथन सही है? देखिए अगर बात करूं टाइमलाइन की, तो टाइमलाइन हम मान लेते हैं यहाँ से आपकी टाइमलाइन स्टार्ट हुई है। यहाँ जो है वो आठ बजे, आठ बजे से जो कौन है, आठ बजे सुबह से विवेक चला है। कौन चला है? विवेक चला है, ठीक है। और विवेक के चार घंटे के बाद जो है वो आपका कौन चला है? नीरज चला है। माना नीरज जो है वो बारह बजे चलता है, नीरज जो है वो बारह बजे चलता है, कितनी स्पीड से? एक सौ बीस की स्पीड से, एक सौ बीस किलोमीटर प्रति हावर्स। ये बात आपको पता है। अब देखिए आठ बजे से आपके बारह बजे यहाँ पर कौन पहुंचेगा? यहाँ पर आपका विवेक पहुंचेगा, विवेक पहुंचेगा। आठ बजे चला था, बारह बजे विवेक यहाँ पर पहुंचेगा ना, तो विवेक अगर बारह बजे यहाँ पहुंचेगा तो विवेक जो है वो कितनी स्पीड से चल रहा है? सत्तर की स्पीड से। तो यहाँ से यहाँ तक उसने कितनी, कितने घंटे लगा दिए? चार घंटे, चार सत्ते अट्ठाईस, मतलब ये दूरी उसने जो है वो चार घंटे में आपकी दो सौ अस्सी जो है वो पूरी कर ली। अब आपकी टाइमलाइन बराबर हो गई, ये भी बारह बजे, ये भी बारह बजे। अब आगे आप सभी को पता है कि दो सौ अस्सी बटे आपका एक ही दिशा में चल रहे हैं दोनों, तो आपका यहाँ पर आपकी जो स्पीड है वो माइनस हो जाएगी। एक सौ बीस में से एक सौ, सॉरी, एक सौ बीस में से सत्तर माइनस होगा तो आपका पचास आ जाएगा, ठीक है। अगर इसको काटेंगे जीरो, ठीक है, तो पचम पच्चीस आपका बच्चा तीन बटे पाँच, और अगर इसको हम साठ से गुणा करेंगे क्योंकि हमें मिनट निकालने हैं, ठीक है, तो आपका कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है, बारह आ गए, ये कट जाएगा बारह से, बारह तीन छत्तीस, तो पाँच घंटा छत्तीस मिनट जो है आपका समय लगेगा जब ये आपस में यहाँ करीब, यहाँ करीब कहीं पर भी आके जो है वो मिलेंगे, ठीक है, ये दोनों आपस में। तो पहला ऑप्शन तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है कि पाँच घंटे बाद जो है पाँच घंटे छत्तीस मिनट के बाद जो है वो मिलेंगे। तो बारह बजे तो चले हैं, बारह बजे में अगर पाँच घंटा छत्तीस मिनट जोड़ दोगे तो पाँच बज के छत्तीस मिनट आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला देखो, अगला कहता है कि शाम चार बजे नीरज और विवेक दोनों द्वारा तय की गई कुल दूरी। तो यार ये भी आपका बिल्कुल बच्चों वाला यहाँ पर आपका ऑप्शन पूछ लिया गया, इसको भी सॉल्व कर लो, ये सही है या नहीं है। देखो अगर बात करते हैं हम विवेक की, तो विवेक जो है वो पहले तो चार घंटे ये ट्रेवल किए और अगर चार बजे यहाँ पर पहुंचा है तो उसने तो विवेक ने तो चार घंटे, चार ये और चार ये आठ घंटे ट्रेवल किया है, तो आठ इंटू सत्तर की स्पीड से आपका कितना हो गया, आठ सत्ते छप्पन, पाँच सौ साठ किलोमीटर। ठीक है, अब अगर बात करें विवेक के बाद नीरज की, तो नीरज तो बारह बजे ही चला ना, बारह बजे से चार बजे तक चार घंटे, तो ये चार घंटे जो है वो एक सौ बीस की स्पीड से चला है, तो बारह चौक अड़तालीस, तो ओवरऑल कितना आ गया, जीरो आठ छः चौदह, ठीक है, पाँच चार नौ एक दस, एक हज़ार चालीस किलोमीटर दोनों द्वारा तय किया गया, लेकिन यहाँ पर एक हज़ार अस्सी दे रखा, तो दूसरा ऑप्शन गलत है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, केवल पहला आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आज के जो क्वेश्चन थे पच्चीस मैंने बिल्कुल अच्छी तरीके से कंप्लीट कर दिए हैं। हर क्वेश्चन को बेसिक से बताया है, हर क्वेश्चन के अंदर ट्रिक बताई है, जितना हो सके मैं कॉन्सेप्ट को इजी बनाने की कोशिश करता हूं ताकि हर एक बच्चे को समझ आ सके। जिन बच्चों ने अभी तक कोर्स को भी पूरा नहीं किया है उन बच्चों को भी इन क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से समझ लिया जाए, ओके, उनके भी समझ आ सके इन क्वेश्चंस को। तो अगर आप जितने भी मैं आपको शुरुआत से आखिर तक सेट करवा रहा हूं उन सभी सेट में अगर लगातार आप बने हैं तो आपको ये सभी क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। और जो भी बच्चे यहाँ तक वीडियो में बने रहे उन सभी से निवेदन है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कंटेंट पसंद आया है तो भाई इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा अगले बंदे तक, ताकि इस वीडियो को जो है वो ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके और ये Paper Solution उन बच्चों को मिल सके जो एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर आने वाले एसएससी के एग्जाम्स देने वाले हैं। ओके, तो मिलते हैं कल के अपने नए सेट के अंदर, वहां पर भी आपको पच्चीस क्वेश्चन बहुत ही बेस्ट अप्रोच के साथ करेंगे ताकि आप मैथ के सेक्शन को पंद्रह से बीस मिनट में खत्म कर सकें। ओके, चलिए मिलते हैं कल की क्लास में।